Hello friends, सो आज हम डिस्कस करने वाले हैं general features of the ulna. Okay friends, so basically क्या होता है कि जो ulna bone होती है हमारी वो फोर आर्म में मीडियल साइड होती है। ओके फ्रेंड्स, और ये जो होती है ये होमोलोगस होती है फिबुला के। ओके फ्रेंड्स, अब देखते हैं बेसिकली जो हमारी ulna bone होती है उसमें कितने पार्ट होते हैं। ओके, तो सबसे पहले इसमें एक हमारा अपर एंड होता है, ठीक, एक हमारा लोअर एंड होता है और उसके बीच में हमारा एक शाफ्ट होता है। ओके फ्रेंड्स, सो अब देख लेते हैं बेसिकली साइड डिटर्मिनेशन के लिए। सो साइड डिटर्मिनेशन के लिए आपको ये ज़रूर पता होना चाहिए कि जो अपर एंड होता है वो हमारा हुक लाइक होता है। बेसिकली उसके अंदर हुक लाइक कॉन्केविटी बनी होती है, ये आप हुक लाइक स्ट्रक्चर होता है अपर एंड में। ओके फ्रेंड्स, और जो लोअर एंड होता है बेसिकली वो हमारा राउंडेड होता है, ठीक, और उसमें एक स्टाइलॉइड प्रोसेस होता है जिसको हमेशा हमको पोस्टेरोमीडियली प्लेस करना होता है। ओके फ्रेंड्स, और इन दोनों के बीच में शाफ्ट होता है, ठीक। So basically upper end and lower end को तो हम इजीली आइडेंटिफाई कर सकते हैं। सो, अब इसका एंटीरियर पोस्टीरियर हम कैसे आइडेंटिफाई करेंगे? सो गाइज, हमेशा आप ये ध्यान रखना कि जो स्टाइलॉइड प्रोसेस है आपको इसको हमेशा पोस्टेरोमीडियली रखना है, ठीक, और ये जो ट्रायंगुलर एरिया है पोस्टीरियर साइड रखना है आपको, ठीक है। इसको अभी हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। ओके, सो बेसिकली आप करना क्या है कि देखना है कि लेटरल और मीडियल कैसे पहचानेंगे। सो लेटरल साइड जो होती है बेसिकली इसकी, उस पर एक शार्पेस्ट बॉर्डर होता है जिसको हम कहते हैं एंटेरोसियस बॉर्डर। ओके, इसको हमेशा आपको लेटरल साइड ही प्लेस करना है। सो अब देख लेते हैं कैसे इसका साइड डिटर्मिनेशन करना है, ठीक। तो मैंने क्या बताया था कि इसको हमेशा मीडियल साइड रखना है क्योंकि मीडियल बोन है ये। सो अब हमने देखा कि जो शार्पेस्ट बॉर्डर है वो मीडियल साइड आ रहा है, ठीक है। सो अब हमको क्या करना है, दूसरे हैंड पर प्लेस करके देखना है फोर आर्म में, ठीक। तो अब आप देखोगे इसके अंदर क्या हो रहा है कि जो शार्पेस्ट बॉर्डर है वो आपका बिल्कुल सही आ रहा है, मीन्स वो लेटरल साइड ही प्रोजेक्ट कर रहा है। तो इसका मतलब क्या हुआ कि ये जो बोन है हमारी ये राइट हैंड की बोन है। ओके फ्रेंड्स, सो आइए अब डिस, डिस्कस करते हैं इसके जनरल फीचर। जैसे कि सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे इसके हेड के बारे में, अपर एंड के बारे में, ओके, और सबसे नीचे होता है इसका लोअर एंड, ठीक, उसके बारे में, और देखते हैं इसके शाफ्ट में क्या क्या होता है। ओके फ्रेंड्स, सो बेसिकली देखो दोस्तों, जो बोन्स होती है यदि आप उसको अच्छे से लर्न करना चाहते हो, ठीक, तो आपको करना क्या पड़ेगा कि आपके पास या तो बोन होनी चाहिए या फिर कोई ऐसा वीडियो हो जिसके अंदर बोन अच्छे से आपको दिख रही हो, ओके, और उसके हेल्प से ही आप अच्छे से किसी भी बोन को याद कर सकते हो, ठीक। सो लास्ट तक बने रहिएगा मेरे साथ, वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाला है दोस्तों। सो आइए स्टार्ट करते हैं।
अपर एंड से। सो अपर एंड में बेसिकली क्या होता है, इसके अंदर कुछ पार्ट होते हैं, जैसे कि इसके अंदर होता है हमारा कोरोनोइड प्रोसेस होता है, एक कोरोनोइड प्रोसेस होता है, ओलिक्रेनन प्रोसेस होता है, ठीक, ट्रोक्लियर नोच होती है, रेडियल नोच होती है। ओके फ्रेंड्स, सो इन सबको हम डिस्कस करते हैं जल्दी से। ये होता है हमारा ओलिक्रेनन प्रोसेस। जो ओलिक्रेनन प्रोसेस होता है बेसिकली वो प्रोजेक्टेड होता है upward from the shaft. Shaft shaft यहाँ तक है, शाफ्ट से आगे अपवर्ड ऊपर की तरफ प्रोजेक्ट हो रहा है। ओके फ्रेंड्स, अब इसमें क्या होता है बेसिकली इस ओलिक्रेनन प्रोसेस के अंदर फाइव सरफेसेस होती हैं, ठीक। इसमें कौन कौन सी सरफेस होती हैं, सबसे पहले होती है इसके अंदर सुपीरियर सरफेस होती है। ओके फ्रेंड्स, जो सुपीरियर सरफेस होती है वो ये वाली होती है इसकी सुपीरियर सरफेस, ठीक। एक होती है इसके अंदर एंटीरियर सरफेस, ठीक। अब एक होती है पोस्टीरियर सरफेस, ठीक, और फिर उसके बाद आती है लेटरल सरफेस। आप इसको इधर से देखोगे तो ये हो जाएगी इसकी लेटरल सरफेस, और फिर उसके बाद आती है इसकी मीडियल सरफेस, यहाँ पर ये मीडियल सरफेस होती है। ओके फ्रेंड्स, तो देखिए जो इसकी एंटीरियर सरफेस होती है वो क्या करती है बेसिकली जो ट्रोक्लियर नोच है ये पूरी कंप्लीट हमारी ट्रोक्लियर नोच है, ठीक है। सो जो इसका अपर पार्ट होता है वो क्या करता है, ओलिक्रेनन प्रोसेस की एंटीरियर सरफेस ट्रोक्लियर नोच का अपर पार्ट बनाती है। ओके फ्रेंड्स, और ये आप देख रहे हो इसकी सुपीरियर सरफेस होती है। सुपीरियर सरफेस के भी दो पार्ट होते हैं, एक एंटीरियर होता है एक पोस्टीरियर होता है। जो पोस्टीरियर वाला होता है थोड़ा रफ होता है। ओके फ्रेंड्स, और ये पोस्टीरियर वाले जो पार्ट होता है इसका नीचे की तरफ जाता है तो यहाँ पर एक ट्रायंगुलर एरिया बनता है, आप देख रहे होगे ट्रायंगुलर एरिया है। ओके फ्रेंड्स, इसमें एक अपेक्स होता है, इस अपेक्स से ही क्या होता है पोस्टीरियर बॉर्डर नीचे की तरफ जाता है। ओके फ्रेंड्स, सो अब देख लेते हैं इसकी मीडियल सरफेस जो होती है कंटिन्यूस हो जाती है शाफ्ट की तरफ, और लेटरल सरफेस भी कंटिन्यूस हो जाती है शाफ्ट की तरफ। ओके फ्रेंड्स, सो ये कंप्लीट हुआ हमारा ओलिक्रेनन प्रोसेस। अब देख लेते हैं हम कोरोनॉइड प्रोसेस। तो कोरोनॉइड प्रोसेस में क्या होता है, इसके अंदर भी फोर सरफेसेस होती हैं। ओके फ्रेंड्स, तो फोर सरफेस कौन कौन सी होती है, सबसे पहले होती है इसके अंदर एक होती है इसके अंदर एंटीरियर सरफेस होती है, मीडियल सरफेस होती है, लेटरल सरफेस होती है और सुपीरियर सरफेस होती है। तो दोस्तों ये बात बहुत ध्यान रखने वाली है कि कोरोनॉइड प्रोसेस की सुपीरियर सरफेस जो ट्रोक्लियर नोच है उसकी उसका इंफीरियर पार्ट बनाती है, जबकि ओलिक्रेनल प्रोसेस की एंटीरियर सरफेस ट्रोक्लियर नोच का सुपीरियर पार्ट बनाती है। ओके, अब देखना यह है कि जो इसका जो इसकी लेटरल सरफेस होती है ना, जो कोरोनॉइड प्रोसेस है, ये जो कोरोनॉइड प्रोसेस है इसकी जो लेटरल सरफेस होती है वो बनाती है हमारी रेडियल नोच, ठीक। जैसे कि हम प्रीवियस वीडियोस में भी देख चुके हैं कि इस रेडियल नोच से जो रेडियस का हेड होता है वो इस तरीके से आर्टिकुलेट होता है और यहाँ पर एनुलर लिगामेंट भी होता है, ठीक है। सो इसके एंटीरियर पार्ट में मतलब यहाँ से और और यहाँ तक ही एनुलर लिगामेंट इस तरीके से इसको कवर करके यहाँ तक आता है। ओके फ्रेंड्स, अब देखना यह है कि जो इसकी एंटीरियर सरफेस होते हैं, एंटीरियर सरफेस में क्या होता है, इसके नीचे की तरफ ये ट्रायंगुलर एरिया देख रहे होगे आप, इस ट्रायंगुलर एरिया को कहते हैं बेसिकली हम ulnar tuberosity. Okay friends, so upper end में बस इतना ही है, इसी को आपको अच्छे से ध्यान रखना है। ओके, अब आते हैं हम सीधा लोअर एंड की तरफ। सो लोअर एंड को देख लीजिए, बेसिकली इसमें क्या है, सिंपल आपको याद रखना है कि जो लोअर एंड होता है वो राउंडेड होता है। ओके, और उस राउंडेड एंड में क्या होता है, बेसिकली एक स्टाइलॉइड प्रोसेस होता है जो हमेशा पोस्टेरोमीडियली प्रोजेक्ट होता है। ओके, उसको हमेशा पोस्टेरोमीडियली होता है वो, ठीक। अब इसमें क्या होता है कि जो लोअर एंड है इसमें जो स्टाइलॉइड प्रोसेस है और जो हेड ऑफ द ह्यूमरस है, sorry head of the ulna है, उसमें क्या होता है कि एक ग्रूव होता है। ओके फ्रेंड्स, इस ग्रूव में से एक टेंडन पास होता है, उस टेंडन का नाम होता है extensor carpi ulnaris. Okay friends, so basically अब हमारा शाफ्ट बचा है। शाफ्ट के अंदर देख लेते हैं क्या क्या होता है बेसिकली। तो शाफ्ट के अंदर हमारी थ्री सरफेस होती हैं और थ्री ही उसके अंदर बॉर्डर होते हैं। ओके फ्रेंड्स, तो सबसे पहले अब देख लेते हैं कि थ्री बॉर्डर्स कौन कौन से होते हैं, ठीक। इसमें एक होता है हमारा एंटीरियर बॉर्डर, एक होता है इंटेरोसियस बॉर्डर, एक होता है पोस्टीरियर बॉर्डर। सो फ्रेंड्स, जो एंटीरियर बॉर्डर है वो उसका एक्सटेंड देखते हैं कहाँ से कहाँ तक होता है वो बेसिकली। तो देखो जो अल्नर ट्यूबरोसिटी अभी बताई थी हमने, सो एंटीरियर जो एंटीरियर बॉर्डर है ना फ्रेंड्स, वो बेसिकली क्या होता है कि थोड़ा सा थिकन होता है और राउंडेड होता है। आप देख भी रहे होगे थोड़ा सा थिकन है और राउंडेड है, जबकि जो लेटरल बॉर्डर है उसको इंटेरोसियस बॉर्डर भी कहते हैं, वो थोड़ा सा शार्प होता है, मीन्स शार्पेस्ट बॉर्डर होता है इस बोन का, ठीक है। सो अब इसको देखते हैं हम एंटीरियर बॉर्डर का एक्सटेंड देखते हैं एंटीरियर बॉर्डर का। तो अल्नर ट्यूबरोसिटी होती है, जो अल्नर ट्यूबरोसिटी का जो मीडियल मार्जिन होता है वहाँ से इस बॉर्डर का एक्सटेंट स्टार्ट होता है, ठीक है। तो यहाँ से वो स्टार्ट होगा बेसिकली, और ये यहाँ से फिर इसके बाद मीन्स लोअर लोअर पार्ट में आकर के थोड़ा सा बैकवर्ड जाता है, ठीक, और स्टाइलॉइड प्रोसेस जो होता है उसके मीडियल साइड में जा कर के टर्मिनेट हो जाता है। ओके फ्रेंड्स, ये स्टाइलॉइड प्रोसेस है, इसके मीडियल साइड में जा कर के बॉर्डर टर्मिनेट होता है, ठीक। ये हो गया हमारा एंटीरियर बॉर्डर। ओके फ्रेंड्स, अब बात कर लेते हैं हम लेटरल बॉर्डर की। लेटरल बॉर्डर का दूसरा नाम होता है इंटरोसियस बॉर्डर। जैसे कि हम पिछली वीडियो में बता चुके हैं कि जो इंटरोसियस बॉर्डर है इसका नाम इंटरोसियस बॉर्डर क्यों पड़ा, मीन्स लेटरल बॉर्डर को हम इंटरोसियस बॉर्डर भी क्यों कहते हैं। तो ऐसा इसको इसलिए कहते हैं क्योंकि दोस्तों हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं कि जो ये लेटरल बॉर्डर होता है इसका अल्ना का, और इसी तरीके से जो रेडियस होती है उसमें भी एक शार्पेस्ट बॉर्डर होता है जबकि वो मीडियल होता है। तो इन दोनों बॉर्डर के बीच में क्या होता है कि इंटरोसियस मेम्ब्रेन लगी होती है, इसीलिए इन दोनों बॉर्डर इन दोनों बोन्स के शार्पेस्ट बॉर्डर को इंटरोसियस बॉर्डर कहते हैं। ओके फ्रेंड्स, सो अब देख लेते हैं बेसिकली पोस्टीरियर बॉर्डर। सो मैंने भी बताया था कि जो हमारा ओलिक्रेनल प्रोसेस होता है उसके पोस्टीरियर पार्ट में एक ट्रायंगुलर एरिया होता है, ठीक है। उस ट्रायंगुलर एरिया के अपेक्स से थोड़ा ऊपर से पोस्टीरियर बॉर्डर अराइज होता है, ठीक, और वो जाता है at the base of styloid process पर वो टर्मिनेट हो जाता है। ओके फ्रेंड्स, सो बेसिकली अब देख लेते हैं सरफेसेस। तो सरफेसेस में इतना कुछ खास नहीं है, बस आपको ये याद रखना होता है कि कौन कौन से बॉर्डर के बीच में कौन कौन सी सरफेस होती है।
ओके फ्रेंड्स, सो अब देख लेते हैं हम सरफेस के बारे में। तो इसमें बेसिकली थ्री सरफेस होती हैं। एक होती है एंटीरियर सरफेस, ओके, एक होती है मीडियल सरफेस और एक होती है पोस्टीरियर सरफेस। सो आइए स्टार्ट करते हैं एंटीरियर सरफेस से। सो बेसिकली जो एंटीरियर सरफेस होती है इसमें क्या होता है कि जो एंटेरोसियस बॉर्डर और एंटीरियर बॉर्डर के बीच में जो सरफेस होती है उसको कहते हैं हम एंटीरियर सरफेस। और इसी सरफेस के अपर पार्ट में आपको मिलेगा न्यूट्रिएंट फोरामेन, ओके, जिससे अल्नर आर्टरी वगैरह का कुछ रिलेशन होता है। ओके फ्रेंड्स, सो फ्रेंड्स अब देख लेते हैं posterior surface. So posterior surface में क्या होता है बेसिकली, जो पोस्टीरियर सरफेस होती है हमारी, देखो मैं आपको दिखाता हूँ पोस्टीरियर सरफेस जो होती है वो पोस्टीरियर बॉर्डर और एंटेरोसियस बॉर्डर के बीच में होती है। मीन्स ये रही एंटेरोसियस बॉर्डर, ये रहा एंटेरोसियस बॉर्डर आपका, और ये रहा पोस्टीरियर बॉर्डर। सो पोस्टीरियर ये वाली जो सरफेस देख रहे हो आप, ये जो सरफेस होती है इसको कहते हैं हम पोस्टीरियर सरफेस। ओके फ्रेंड्स, अब बेसिकली पोस्टीरियर सरफेस में खास बात क्या होती है, थ्री पार्ट्स में डिवाइड होती है। ओके फ्रेंड्स, अब थ्री पार्ट्स में कैसे डिवाइड होती है ये, एक इसके अंदर एक ओब्लिक लाइन होती है, ठीक है। जो ओब्लिक लाइन होती है वो इस तरीके से यहाँ से कुछ क्रॉस होती है। तो वो ओब्लिक लाइन क्या करती है, इसके दो पार्ट्स में डिवाइड कर देती है, एक अपर पार्ट में और एक लोअर पार्ट में, ठीक है। लेकिन लोअर पार्ट में भी एक और लाइन होती है, वो लाइन जो होती है वो वर्टिकल होती है और वो क्या करती है, इस बोन को टू पार्ट्स में डिवाइड कर देती है, एक लेटरल पार्ट में और एक मीडियल पार्ट में। ओके फ्रेंड्स, सो अब आपको देखना है basically medial surface. So medial surface बहुत ज़्यादा आसान है। मीडियल सरफेस क्या होती है बेसिकली आपकी, वो लाइज करती है आपके एंटीरियर बॉर्डर और पोस्टीरियर बॉर्डर के बीच में। सो ये रहा आपका एंटीरियर बॉर्डर और ये रहा पोस्टीरियर बॉर्डर। सो एंटीरियर और पोस्टीरियर के बीच में होती है आपकी medial surface. Okay friends, surface बहुत ज़्यादा आसान है, आप इनको इजीली याद कर सकते हो, बस आपको बॉर्डर्स के बारे में पता होना चाहिए। ओके फ्रेंड्स, सो आपको अच्छी नॉलेज के लिए सभी बोन्स को अच्छे से याद करना पड़ेगा। Okay friends, so I hope you like this video. Thank you so much.